सब्सक्राइब कीजिए ESA Classes चैनल को और बेल आइकन दबाईए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए अब उस प्राब्लम को कंटिन्यू करेंगे हम यह जो वॉल्यूम है 2.2 डीम क्यूब और इस रॉड का वॉल्यूम सेम होना चाहिए conversion में यही आद रखना है किसी भी material को किसी भी material में जब convert कर रहे हो तो V1 is equal to V2 होना चाहिए तो V1 तो हमको दिया है 2.2 डीम क्यूब लेकिन डीम क्यूब को meter क्यूब में convert करना होगा जो क्यों होगा D का मतलब होता है 10 is to minus 1 और cube है इसलिए 10 raise to minus 3 meter cube is equal to इसका volume यानि कि इस rod का volume यह cylindrical rod है तो of course pi r square each होता है so pi r this is the radius क्योंकि यह तो diameter है तो radius 0.25 cm यानि कि इसको मैं fraction में convert कर लेता हूँ 1 by 4 cm हो जाएगाई और cm को meter में अगर हम convert करेंगे तो आपको पता है 10 raise to minus 2 अपलाई करना पड़ेगा so r square यानि कि 1 by 4 into 10 raise to minus 2 इसका square pi r square each यानि कि यह length है cylinder की length को ही यहाँ पे height पगड़ना पड़ेगा हमको जो कि अब मैं इसको yl लिखूंगा वही आपको find out करना है तो इस पूरे बंदे को उठा के इसके नीचे लाना होगा तो आपका yl equal to आएगा 2.2 multiplied by 10 raise to minus 3 यह तो अब meter cube है और यह भी सब कुछ meter में convert किया है इसलिए आपका length meter में आएगा फिर नीचे आएगा यह 22 by 7 multiplied by इसका square यानिके 1 by 4 का square 1 by 16 multiplied by 10 raise to minus 2 का square 10 raise to minus 4 अब इसको हम क्या करेंगे solve करेंगे तो आपकोस यह नीचे से उपर आएगा यह भी नीचे से उपर आएगा इसको मैं इधर लेके जाता हूँ तो यह minus 3 minus 4 बन जाएगा और यह और यह cancel हो जाएगा इधर point shift हो गया इसलिए यह और यह भी cancel हो गया तो 16, 7, 1, 1, 2 meter this is the length of the required rod इसको पढ़ लो आपके पास कुछ ऐसा mass है iron का यह mass है point 88 cubic meter so this is let us say initial volume and it is point 88 meter cube cubic meter का मतलब होता है meter cube और इसको आपको convert करना है rod में iron के rods में एक rod में ने ऐसे कई सारे rod बनाने है और हर एक rod कैसा है उसका description उन ने दिया है तो हर एक rod ऐसा है कि उसकी length है 7 meter और इस rod की diameter है इस face की diameter है 2 cm ऐसे कितने rod बनाए जा सकते है ऐसे बहुत सारे rod बनाए जा सकते है let us say ऐसे yen rods बनाए जा सकते है ठीक है तो हमको इस yen की value निकालनी है अब diameter को हम radius में convert कर लेंगे जल्दी से 1 cm हो गई अब ये meter cube में है ये meter में है ये centimeter में है लेकिन सभी को meter में करोगे unit अगर same रहेंगे तो calculation correct आते है otherwise calculation wrong हो जाएंगे ये आपको हमेशा याद रखना है सो centi को निकालने के लिए 10 raised to minus 2 अपलाई करना पड़ता ये मैंने पीछले वीडियो में बताया है आपको अब latest season सभी का volume है V2 तो conversion जब भी किया जाता है melting करके हो या फिर stretch करके हो कुछ भी करके हो जब conversion किया जाता है तो density constant rate is आजिम किया जाता है और उस situation में initial volume of the material becomes equal to the final volume of the material initial volume तो आपको दिया है 0.88 meter cube 88 meter cube और final volume is the volume of all the rods this is the volume of all मतलब n rods volume of n rods is nothing but n multiplied by volume of one rod volume of one rod of course यह तो पता होना ही चाहिए आपको समझना ही चाहिए एक rod के volume को आपको यन से multiply करना है so it becomes equal to n multiplied by volume of one rod it is nothing but pi r square yach yach यानि की length है यहाँ पर मैंने पीछले ही problem में आपको बताया है तो pi जो कि होता है आपका 22 by 7 r जो की इधर दे रखिए देखिए r उसका square यानि की 10 raise to minus 4 और yel इधर दे रखिए देखिए आपको 7 meter तो अब yen निकालने के लिए इस पूरे को मैं transfer कर दूंगा left hand side को तो yen equal to आपका 0.88 0.88 hold 22 upon 7 multiplied by 10 raise to minus 4 multiplied by 7 ये और ये cancel ये इधर चला जाएगा इसका मतलब ये इधर 10 raise to minus 2 बन जाएगा 22 4 जा 88 और 10 raise to minus 4 उपर जाके 10 raise to plus 4 बनेगा तो ये आएगा आपका 4 इंटो 10 raise to ये प्लस 4 हो जाएगा तो minus 2 और प्लस 4 मिला के आपको 10 raise to 2 देंगे so you can make 400 such rods of given dimension ये वाला question देखे radii of two cylinders are in the ratio इसका मतलब है R1 upon R2 is equal to 3 upon 5 उनके heights का ratio दिया है 2 upon 3 that is H1 upon H2 is 2 divided by 3 we have to find the ratio of their curved surface areas curved surface area उसको मैं area ही बोलूँगा area 1 upon area 2 आपको निकालना है उसका ratio अब आपको पता है कि उसका curved surface area जो होता है curved surface area होता है pi r h या फिर pi r l अब ये तो constant है इसका मतलब है area 1 upon area 2 is equal to आएगा आपका r1 upon r2 multiplied by h1 upon h2 r1 upon r2 is 3 by 5 ये बहुत straight forward question है ratio और proportion का direct application यहाँ पे किया है बहुत ही easy है इस type question को बिलकुल ही डरना नहीं है actually कैसे भी question को डरना ही नहीं है ये आ गया पर 2 by 5 this is the ratio या फिर 2 is to 5 इसको पढ़ लो यहाँ पे basically क्या क्या है iron के एक cubic centimeter का weight दिया है basically density ही दी है और कुछ नहीं mass of one cubic centimeter is nothing but density what is density density is mass per unit volume so mass of one cubic centimeter दे रखिये आपको this much so its density is 21 grams per centimeter cube और आपको एक pipe दिया है उस pipe के बारे में कुछ जानकारी दे और उसका mass आपको निकालना है अब mass का मतलब क्या हो गया फिर इस equation से अगर आप देखोगे तो density को अगर मैं d लिखता हूँ तो of course d multiplied by v यह हो गया mass तो इसका मतलब यह density दो दी है अब volume बस मुझे निकालना है इस pipe का यह pipe किस तरीके से बना है देखिए यह pipe बना है cast iron से cast iron कुछ भी नहीं होता है iron का यह type होता है यह pipe बना है कुछ इस तरीके से pipe के अंदर pipe है मतलब यह यह इस से इसका volume है निकालना है तो volume तो हम निकाली सकते है with a bore of 3 cm यह जो है ना यह 3 cm है इसका पुरा length है 1 m यह और लेंथ और thickness of metal है 1 cm यानि कि यह thickness यह यहां से यहां तक 1 cm है यह 1 m है बोलना नहीं अब यह पूरा 3 cm है इसका मतलब है कि यह यहां से यहां तक 1.5 हो गया समझ रहा है न यह सब कुछ तो यहां से यहां तक है radius of inner pi actually inner cylinder तो इसको हम बोलेंगे r1 और यहां से यहां तक होगई radius of this outer cylinder तो इसको हम बोलेंगे r2 जिसकी value आएगी यह 1 plus 1.5 यानि 2.5 बस इसको ही समझ लेना है बाकी सब आसान है तो अब volume of this material material तो बस यहां पर है volume of cast iron material it will be equal to volume outer volume of outer cylinder minus volume of inner cylinder यह तो पता है यह logic आपको volume of outer मतलब pi length same है इसकी देखिए pi h या फिर pi r2 h outer radius outer लेनी पड़ेगी pi r2 h inner तो pi और h दोनों का same ही है यानि length है वो यानि कि r outer square minus r inner square so इसमें अगर put करेंगे हम 22 by 7 multiplied by height जो कि है 1 meter outer radius है 2.5 centimeter देखिए centimeter को आपको meter में convert करना होगा यानिकि 2.5 divided by 100 square minus 1.5 divided by 100 square अब इसको solve करोगे तो आपको आएगा volume so volume of the material is एक काम करते हम हम volume centimeter cube में निकालते है क्योंकि हमको density centimeter cube में दी है इसका मतलब है इसको काट दो तो यह centimeter ही रहेगा बस इस 1 meter को centimeter में करेंगे हम एक meter को centimeter में करना है मतलब 100 से multiply करना होगा तो volume आएगा आपका 8800 by 7 centimeter cube अब जैसे कि मैंने बोला था इधर mass is equal to density multiplied by volume होता है तो density तो यह दी है 21 gram per centimeter cube multiplied by volume हमारा इतना आया 8800 by 7 centimeter cube तो यह और यह cancel हो गया आपका answer आएगा 73023 gram देखे इधर gram है अगर इसको kilogram में करना है तो 1000 से divide करो यानि कि 26.4 kilogram this is the weight of that pipe झाल